हे दोस्तों नमस्कार। तो ये जो है PC build का सेकंड पार्ट है। तो PC build का सेकंड जो पहला पार्ट है वो कल आया था और आज आ रहा है PC build का जो है सेकंड पार्ट। गाइस मैंने बताया है वहाँ पे सात वीडियो आएंगे, लेकिन सात वीडियो में से जो है तीन वीडियो में आप कंप्लीट PC build कर लोगे। लेकिन वीडियो PC build के बाद जो है बहुत सारे काम होते हैं, तो उसके ऊपर जो है अगला वीडियो सब आएंगे। लेकिन तीन वीडियो इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो है PC build करने के लिए। जो पहला पार्ट है मैं आपको बता दूं, अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पे सबसे पहले वो पहला पार्ट देख लो, उसके बाद जो है आपको सेकंड पार्ट देखना है और फिर थर्ड पार्ट जो है कल के डेट में आएंगे। तो पहले जाके I card पे देखो, I card पे फर्स्ट पार्ट जो पहला पार्ट है वो I card पे है, आप वहाँ से देखो या फिर आप डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है उसका, वो जाके देखो। पहला पार्ट देखने के बाद ही ये वाला पार्ट जो है आपका काम आएगा गाइज, नहीं तो आपको जो है पता नहीं चलेगा कौन सा पार्ट कहाँ लगा है, आपको लगाना है, वो जो है पहले पार्ट में ही है गाइज। आपको बता दूं जितने भी कंपोनेंट मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं उन सारे कंपोनेंट के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर आप सेम मेरा जैसा पीसी बनाना चाहते हो, गेमिंग में पूरा बहुत मक्खन जैसा गेमिंग होगा आपका, टेन एट्टी पी तो छोड़ो अल्ट्रा लेवल पे भी आप गेमिंग कर पाओगे गाइज। तो आपको चाहिए तो आप सारा जो है प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो, अमेजोन से जो है इसे खरीद सकते हो गाइस। तो इस वाले वीडियो में ये सेकंड पार्ट होगा और सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको पूरा कंप्लीट इसी का पूरा वायरिंग इस वाले पार्ट में होगा। तो SMPS से जितने भी वायर्स आते हैं या फिर हमारा जो Cabinet आ, होते हैं वो Cabinet से जितने भी वायर्स आते हैं वो सारा कुछ जो है डिटेल में बताया गया है। अगर गाइस लंबा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन यार इसमें पूरा का पूरा डिटेल में दिया गया है। अगर आपको खुद का PC build करना है ना, जिसको बिल्ड करना होगा वो ज़रूर देखेगा गाइस। अगर आप देख लेते हो ना, कंप्लीट देख लेते हो ना, तो बिलीव मी, आप अगर आपको मतलब पाँच टका की नॉलेज नहीं है ना PC build के ऊपर, तो भी आप बिल्ड कर लोगे खुद का बिल्ड। और एक चीज़ होता है कि आप खुद का बिल्ड जो है ना वो मतलब जुम्बो होता है, वो जेन्युइन होता है, सारा पार्ट्स आप खुद खरीद रहे हो और उसके बाद आप खुद ही बना रहे हो, तो वो जो होता है ना, आपको पता है दुकान में क्या होता है, वो सारा कुछ आपको जो है पता है। लेकिन अगर आप खुद बनाओगे तो वो जेन्युइन होगा और बहुत ही ज़्यादा परफॉर्मेंस उसका बहुत अच्छा होगा गाइस। तो सेकंड पार्ट जो है, चलिए हम वायरिंग करते हैं गाइस। देखो ये वाला पीसी जो है मैंने जो है वायरिंग किया हुआ है, ये मेरा पीसी मैं जो हूँ ये वाले पार्ट को जो है पहले वाला पार्ट को जो है बाद में शूट कर रहा हूँ। तो अब जो है मैं वो पार्ट आपको दिखाने वाला हूँ कि जिस मतलब वायरिंग क्या होगा, कैसे होगा और कहाँ पे कौन सा कॉर्ड लगेगा गाइस। तो ये मेरा प्राइमरी पीसी है और पीसी का अबाउट वन लाख मेरा खर्च हो गया है गाइस। तो अगर आप ये चाहते हो कर सकते हो, या फिर आपको डिफरेंट बनाना है ना तो डिफरेंट अगर आप मेरे से बनाना चाहते हो ना तो आप जो है मेरा इंस्टाग्राम पे मेरे को मैसेज कर सकते हो, मैं बना मैं बना दूंगा आपका। आप खुद पार्ट्स खरीदो या फिर मेरे से खरीदा खरीदवाओ तो कोई भी चलेगा। अगर आप चाहते हो कि आप बनाओगे ना तो मैं आपको बना के दे सकता हूँ गाइज। या फिर आप इस वाले इन तीनों वीडियोस को आप जो है मेरा PC build नाम का एक प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पे, तो वहाँ पे जाके सारे वीडियोस को देख के आप आराम से वीडियो बना सकते हो। तो गाइज सीधा जाते हैं और देखते हैं हमारा जो है क्या वायरिंग। तो let get jump to the video guys. तो दो पार्ट है हमारे वायरिंग के जो है, यहाँ पे ये पहला वाला पार्ट है जो देख सकते हो, जो कि हमारा PSU से आया हुआ है। ये सारा वायर जो है हमारा Cabinet का है। तो गाइस दो जो है अलग-अलग हम करेंगे, तो इनमें से जो है ये ATX cable है, ये 24 पिन है इसमें, 24 पिन गाइस, 24 पिन का है ये। और गाइस कहाँ लगेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको जो है आपको अच्छी तरह से केबल मैनेजमेंट करना है, कहाँ पे आपको देखना है, ये वाला पिन आपको Motherboard में कहाँ मिलेगा वो आपको देखना है गाइस। तो घुमा के मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ पे है, यहाँ पे लगेगा गाइस। तो इसको जो है यहाँ से हम पास करके लाएंगे, ये देख सकते हो ना, यहाँ से हम पास करके लाएंगे, देखो यहाँ से हम पास करके लाएंगे, देख सकते हो गाइस। ये सीधा ही लगेगा, यहाँ पे लॉक है इसका और यहाँ पे लॉक है इसका, ये आराम से वही उसी तरह से ही लगेगा। आप जा, आप, आपको पता चल जाएगा, अगर आप सेटिंग कर रहे हो ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये किस तरह से लगेगा। अभी पहले आपको वायर कौन सा क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये तो गया हमारा मेन पावर जो है, Motherboard का मेन पावर जो है वो हमारा चला गया 24 केबल जो है, ए, पिन जो है 24 पिन जो है, और बाकी इतने सारे रह गए हैं। तो इनमें से जो है कि सारे केबल में आपको लिखा मिल जाएगा। देखो CPU लिखा हुआ है यहाँ पे, देखो आप सही से देखो, देखो गाइस दिख रहा है ना CPU। तो इसको जो है मैं घुमा के उसी तरह उसी जगह से निकालूंगा जहाँ पे ये लगेगा। CPU का आपको देखना है, CPU का ये कहाँ है। उसके बाद जो है और एक दिखाता हूँ आपको, ये देख सकते हो, ये आपका Graphics Card का है PCIe cable. तो ये जो है आपका Graphics Card पे लगेगा। आपका जितने भी पिन है इनमें से उतना ही पिन आपको लगाना पड़ेगा। देखो ढेर सारे पिन्स हैं, तो यहाँ आपको उतने पिन लगा देने हैं, that's it, और कुछ नहीं। आपको पता चल जाएगा जितना पिन है, आप किसी भी मतलब दो है तो दो में से किसी में भी लगाओ। अगर ये मतलब यहाँ पे टोटल कितना दिया गया है, सोलह, सोलह पिन दिया गया है, तो आप सोलह में से अगर सोलह ही चाहिए तो सोलह को लगा सकते हो, या फिर चार आठ चाहिए, छः चाहिए तो दो निकाल के, एक में से दो निकाल के आप छः लगा सकते हो, आठ चाहिए तो ये दो मिला के लगा सकते हो। LED लाइट वगैरह मतलब फ़ैन वगैरह के लिए जो RGB फोर जी बी चलता है ना उसके लिए है, तो उसे पावर देने के लिए ये यूज़ होता है। और ये जो है आपका SATA है, मतलब आपके मेमोरी को जो है SSD या फिर HDD तो उसमें जो है पावर अप करने के लिए ये ये केबल है। तो सबको हम निकाल लेते हैं, कौन सा कहाँ पे आएगा वो हम निकाल लेते हैं। सीपीयू केबल देख सकते हो आप, सीपीयू का पावर अप कहाँ पे है, यहाँ पे देखो सीपीयू।
देखो गाइस ये रहा, ये है, देखो देखो सीपीयू पावर वन, पिन्स कितने हैं, बारह पिन्स है। तो हम ये वहाँ से जो है बारह पिन्स लगाने पड़ेंगे। तो हम जो है इस वाले यहाँ से हमको ला, लाना है सीपीयू का पावर।
जो गैप है ना, यहाँ से मैं लेके आया जो हमारे ग्राफिक कार्ड को जो पावर करेगा उसके केबल, और वहाँ से जो आया सीपीयू का केबल आया है, सीपीयू पावर अप। और गाइस यहाँ से 24 केबल, तो एक के बाद एक आपको लगा देना है। तो एक के बाद एक हम लगा रहे हैं उसको। पहले जो है 24 पिन का जो है ना उसको हम लगाते हैं पहले। अब जो है हमें ग्राफिक कार्ड तो हमने नहीं लगाया है, तो ग्राफिक कार्ड बाद में उसका जो है हमें बाद में लगाएंगे। तो अब जो है सीपीयू आप देख सकते हो, सीपीयू पावर अप यहाँ का चार, इसका चार और उसका पूरा आठ हम यूज़ करेंगे। सीपीयू हमारा पावर अप हो चुका है, अभी जो है इसको ऐसे रहने देते हैं। अब जो है हमें SATA लगाना है, सा लगाया था एचडीडी, तो उसको जो है पावर अप करना है। तो उसके लिए जो है यहाँ देख सकते हो आप दो दो केबल मिले हैं हमको SATA के लिए, एक एक में तीन तीन पिन मिले हैं। तो किसी भी एक को हम वहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ये रहा, यहाँ पे कनेक्ट होगा गाइस।
गाइस यार यहाँ पे जो है हमारा SATA cable लगेगा, यहाँ पे देख सकते हो, ये यहाँ पे, यहाँ पे लगेगा। तो यहाँ पे हम SATA cable लगा लेते हैं। उस इस तरह से लगा देना है आपको, एक भी कोई भी एक पिन लगा दो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है गाइस।
जो है पावर अप का जो है सारा कुछ यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। जो पावर हमारा पावर सप्लाई यूनिट है वहाँ से जो है सारा कुछ लग चुका है। इसके अंदर कहाँ कहाँ क्या कनेक्शन देना है, खाली एक ही केबल यहाँ पे बचा हुआ है जो कि ये वाला केबल है, तो इसको हम बाद में लगाएंगे। तो अब जो है यहाँ देख सकते हो ढेर सारे केबल्स हैं, ये सारा केबल है गाइस, आप देख सकते हो ये सारा केबल जो है हमारा Cabinet का है। तो ये Cabinet का ये सारा जो केबल है ना, इसको अगर हम नहीं लगाएंगे ना तो हमारा पावर ऑफ बटन काम नहीं करेगा। या फिर यहाँ पे जो देख सकते हो आप जो ढेर सारे U S B three point zero, U S B two point zero, U S B two point zero जो है, तो ये सारा जो है काम नहीं करेगा गाइस। इसके अलावा जो है हमारा फ़ैन है ये भी नहीं चलेगा गाइस। तो फ़ैन का जो है अभी मैं दिखाने वाला नहीं हूँ, फ़ैन का जो है बाद में दिखाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक फ़ैन इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे किस तरह से आपको इसको इंस्टॉल करना है गाइस। तो चलिए पहले हम इसको जान लेते हैं सारा का सारा केबल मतलब किस टाइप का है। देखो गाइस ये जो है ना
ये अलग से है और ये अलग से है। ये जो है तीन फैन जो है ऊपर फ्रंट लाइन में जो तीन फैन है ना, वो सारा फैन का वायर है ये, ये सारा। तो इसको छोड़ते हैं और ये जो है हमारा मेन वायर है। अब यहाँ पे आपको समझना बहुत ही आवश्यक है। देख सकते हो जितने भी मैं यहाँ देख सकते हो चार वायर है, है ना। तो ये मेरे को पता नहीं, पर मैं आपको बता देता हूँ, जो ये वाला वायर देख सकते हो ना, तो ये जो है पावर एलईडी माइनस है और ये दूसरा वाला जो है पावर एलईडी प्लस है और ये जो है पावर है, मेन पावर स्विच जो है हमारा, जो पावर स्विच ऑन करने पर Cabinet जो है ऑन हो जाता है, वो पावर स्विच के लिए ये है। इसको जो है कहाँ कनेक्ट करना है वो सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। और ये हमारा यूएसबी हो गया, दो यूएसबी 2.0 है ना, तो उसका जो है एक ही में मर्ज कर दिया, तो ये हो गया यूएसबी 2.0 और ये हो गया हमारा यूएसबी 3.0। और गाइस और एक केबल यहाँ पे दिखाई देगा आपको, ये जो है हमारा एचडी ऑडियो के लिए है, ऑडियो क्लियर ऑडियो के लिए ये है। तो इन सारे सारे प्लग को जो है मैं ढूंढ के आपको दिखाता हूँ और फिर जो है हम उसको कनेक्ट करेंगे गाइस। तो ये सारा कुछ जो है हमारे Motherboard का जो फ्रंट पैनल में है, इसे जो है फ्रंट पैनल कहते हैं, मतलब ये जो फ्रंट में रहता है गाइस, मैं आपको दिखाता हूँ।
देखो गाइस यहाँ पे देख सकते हो ना जे एफ पी वन, मतलब ये जो है फ्रंट पैनल वन। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हो कितना है टोटल, नौ है और एक जो है हमारा खाली है गाइस। तो मैं इसको दिखाता हूँ आपको, आपको मैनुअल बुक में दिखा देता हूँ आपको कि कैसे ये कनेक्ट होगा गाइस।
देखो गाइस आप यहाँ देख सकते हो, जो हमारा यहाँ नीचे देखो H D D L E D, यहाँ पे ये ऊपर वाला प्लस है, नीचे वाला माइनस है। और ये नीचे यहाँ पे देख सकते हो पावर एलईडी, ऊपर वाला प्लस है, नीचे वाला माइनस है। इस हिसाब से आपको लगाना है यहाँ पे। तो इसके लिए जो है अगर आप यहाँ लगाओगे ना गाइस, तो इसके लिए जो है आपको इस वाले छेद से आपको वायर लाना है और यहाँ पे कनेक्ट करना है गाइस। और U S B three point वो यहाँ पे है, तो यू एस बी थ्री पॉइंट वो भी यहाँ से ही आएगा। ऑडियो यहाँ पे है, ऑडियो जो है एच डी ऑडियो जो है हमारा यहाँ पे है, तो यहाँ से ही आएगा। तो सारा कुछ जो है इस दोनों ही यू एस बी 2.0 भी यहाँ पर ही है, तो हमें सारा कुछ जो है यहाँ से निकाल के लाना है। देखो U S B one, J U S B one लिखा हुआ है, आप देख सकते हो पूरा फ्रंट में जो है ये रहा गाइस, ये रहा। तो यहाँ पे जो है यू एस बी लगेगा हमारा यू एस बी 2.0। तो सारा कुछ मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ गाइस।
तो गाइस ये सारे ऑयल्स जो है फ्रंट में लग चुका है, देख सकते हो। और ये यू एस बी थ्री है और ये जो है यू एस बी टू पॉइंट ज़ीरो और यहाँ पे जो है ऑडियो एच डी ऑडियो आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो आपने देखा ना, मैंने दिखाया आपको, फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये क्या है गाइस।
पे जो है नाइन पिन्स होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, हाँ ठीक है ना। तो ये वाला एक नंबर है, उसके ऊपर वाला दो नंबर है, उसके बाद यहाँ पे तीन नंबर है, उसके ऊपर वाला चार नंबर है। इसी हिसाब से जो है नौ और दस नंबर जो है खाली पड़ता है आपका। तो यहाँ पे जो है पहले वाले में देखो एक और तीन में लगेगा आपका H D D L E D और ऊपर का जो है आपका पावर एल ई डी होगा। पावर एल ई डी दो नंबर और चार नंबर पे पावर एल ई डी लगेगा, दो नंबर पे प्लस और एक नंबर पे सॉरी चार नंबर पे माइनस। उसके बाद जो है आपका छः और आठ ये दोनों में लगेगा, ऊपर का देख सकते हो पावर स्विच लगेगा, और नीचे का जो है आप देख सकते हो यहाँ पे लग गया पाँच और सात में, पाँच और सात में, पाँच और सात में लगेगा आपका रीसेट स्विच। लेकिन इसमें जो है रीसेट स्विच खाली है, आपको कैसे दिखाऊं, नीचे से दिखेगा नहीं गाइस। दो पिन है ना खाली है, क्योंकि मेरे Cabinet में जो है रीसेट का स्विच ही नहीं है,
तो रीसेट लगाना यहाँ पे नहीं पड़ेगा मेरे को। दैट्स इट गाइस. तो यहाँ पे जो है सारा कुछ तो लग चुका है गाइस। अब जो है आपको यहाँ पे लगाना है आपका क्या Graphics Card लगाना है और उसके बाद इसको कनेक्शन कर देना है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा गाइस।
यार एक चीज़ मैं दिखाना भूल गया, यहाँ पे जो है हमारा SATA cable लगता है, यहाँ पे एक एंड लगेगा। ये जो SATA cable मैंने अभी निकाला है, है ना, तो इस वाले केबल का आप देख सकते हो, इस वाले केबल का जो है दो एंड में से देखो गाइस, इस वाले केबल का जो है दो एंड है, है ना, तो इन दोनों एंड में से ये वाला एंड जो है हमारा यहाँ पे लगेगा और ये वाला एंड जो है हमारा वो हमारा एच डी डी में लगेगा। अगर एस एस डी हो तो भी साटा एस एस डी अगर है तो उसमें भी लग जाएगा ये। तो इसमें से ढेर सारे दिया गया है, यहाँ पे साटा एस एस प्लग एक दो तीन चार पाँच छः दिया गया है। तो यहाँ पे कोई में भी आप लगा दो, कोई टेंशन नहीं है, किसी में भी लगा सकते हो आप, बिना टेंशन के आप लगा दो किसी में भी। तो एक एंड तो यहाँ पे लग गया है, देख सकते हो एक एंड यहाँ पे लगेगा और दूसरा एंड जो है हमारा साटा में लगेगा, मतलब सॉरी हमारे मेमोरी में लगेगा जो हमारा वन टी बी का है।
एच डी डी मैंने लगाया है तो उसमें लगेगा। तो वायरिंग का जो प्रोसेस है ना वो सारा का सारा ख़त्म हो चुका है हमारा। अब जो है ये वाला जो फ़ैन का रह गया है ना, वो फ़ैन का हमें करना है कुछ काम, मतलब फ़ैन को सेट करना है। और फ़ैन का वीडियो जो है वो आपको दूसरे वीडियो में मिलेगा, तो वो जो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखना ताकि फ़ैन कैसे इंस्टॉल करना है वो भी आप सीख लो गाइस। तो जो है हमारा सब कुछ सेट है। अभी जो है हम यहाँ पे ग्राफिक कार्ड लगाएंगे। ग्राफिक कार्ड जो है हमने लगा दिया है। अब जो है हमें नट को कस देना है, ठीक से लगा देता हूँ ठीक से। देखिए ये जो है हमारा ग्राफिक कार्ड है कि तो गाइस ये सारा का सारा जो है हमारा वायरिंग हो चुका है। अभी अभी जो है खाली हमारा ग्राफिक कार्ड का बाकी था कनेक्शन करना। तो ग्राफिक कार्ड जो PCI जो केबल होता है, ये रहा PCI cable guys. तो PCI cable जो होता है वो लगता है आपके ग्राफिक कार्ड में। वाइट देख सकते हो आप। तो अब जो है हम पीछे का पैनल भी लगा देंगे, यहाँ पे इसको लगा देंगे। अभी इसका कवर जो है हमें लाना है और लगाना है गाइस। हमारा यूपीएस अभी जो है हम इसको पावर कनेक्ट करने वाले हैं, ऑन करना है SMPS को। तो SMPS को ऑन कर दिया मैंने, SMPS already on हो चुका है गाइस। अभी जो है बारी आती है हमारा स्विच ऑन की। तो स्विच ऑन के ऑन करने के बाद जो है हमको पता चलेगा कि हमारा जो सिस्टम बना है वो सही से बना है या नहीं। तो वन टू थ्री एंड बूम, देखो गाइस ये सिस्टम जो है ऑन हो चुका है और मेरा जो पीसी बिल्डिंग है वो हो चुका है गाइस। तो इसको जो है आप आरजीबी बटन जो है उससे जो है चेंज कर सकते हो आरजीबी कलर को। देखो गाइस अभी जो चल रहा है ये देखो चेंज हो चुका है, ये देखो चेंज हो चुका है गाइस, ये देखो चेंज हो रहा है। तो ये जो है एड्रेसेबल R G B, R G B fans है। तो अभी तो फ़ैन हमारा घूम रहा है और मैंने लगा भी दिया है, कनेक्शन कर भी दिया है। तो बाद में जो है मैं और एक वीडियो बना के आपको फ़ैन का कनेक्शन दिखाऊंगा गाइस। अब देखो अंदर कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पे हमारे Motherboard में जहाँ आप देख पा रहे हो ना लाइट है, यहाँ पे ये उंगलियाँ मैं हिला रहा हूँ, अंधेरा है, तो वहाँ पे भी हमारा Motherboard पे आरजीबी है। और नीचे आप देखो नीचे भी हमारा आरजीबी है। ये था सारा का सारा जो है वायरिंग वगैरह। तो होप आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर देना और बेल आइकन को दबा के ऑल प्रेस कर देना। तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम गाइस।